Hello guys, welcome back to another video. और आज हम इस वीडियो में अपने एम के टॉपिक के ऊपर बात करेंगे कि बहुत से बंदों का मतलब कि एम लगता नहीं है, मतलब कि एम बनाना नहीं आता है। बहुत सी चीज़ें होती है कि बंदे को होता है नहीं, क्योंकि बंदे ना बस अपना एम असिस्ट के ऊपर काम करते हैं। बहुत से बंदे, मतलब ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे बंदे, मतलब आधे बंदे को जायरो आता नहीं है फिर भी वो खेलते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि प्रॉपर यूज़ कैसे करना है जायरो का। तो आज की इस वीडियो में हम यही टॉपिक क्लियर करेंगे और कुछ ड्रिल बताएंगे जिसकी वजह से एम हमारा परफेक्ट हो जाएगा। और बहुत से चीज़ें हैं जो बंदे फॉलो नहीं करते हैं जिसकी वजह से उनका एम भी चौक हो जाता है। तो इस वीडियो में वो भी कवर किया जाएगा और ध्यान से देखना भाई ये वीडियो और स्किप मत करना भाई कोई भी। पहले तो आपको ट्रेनिंग ग्राउंड में इस जगह पे आ जाना है और आपको राइट साइड में मेरा हैंड कैम दिख ही रहा होगा। आपको यहाँ पे जिगल के साथ आपको एम बनाना है इस टारगेट के ऊपर, ठीक है ना। और आपने आप जायरो स्कोप का यूज़ करते रहना है और अपने फ़ोन को टिल्ट करते रहना है। अपने फ़ोन की टिल्ट की मदद मदद से आप अपना एम बनाना। और कभी-कभी बंदे ऐसे कर देते हैं, मतलब कि थोड़ी देर तो यूज़ करेंगे इसका, लेकिन बीच में ऐसा टाइम आता है जहाँ पे वो स्टक हो जाते हैं और अपने फ़ोन को मतलब कि एकदम स्टिल रख देते हैं, जो हिलाते नहीं है एकदम। ये नहीं करना आपको, आपको हमेशा जब भी फाइट ले रहे हो तो आपको जायरोस्कोप का यूज़ करना ही करना है, कुछ भी हो जाए। और एक बात और, जब भी आप गेम खेल रहे हो तो आप अपने जो एल्बो है ना उसको बॉडी के साथ कभी भी टच मत करना, उसको हवा में रखना और एक, एक जैसे ही रखना हाथ, और अपना एम को बनाते रहना। टिल्ट करना है आपको बस लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, बस अपने हाथ को ही टिल्ट करना है। बाकी एल्बो को ये नहीं है इधर उधर घुमाना नहीं, एल्बो एक जैसे ही रहेंगे, एक, एक ही पोजीशन में रहेंगे एल्बो, वो भी हवा में रहने चाहिए बस। मैं जब भी गेम खेलता हूँ मैं अपने एल्बो को बस हवा में ही रखता हूँ। और जैसे कि कोई लोग बंदे कहते हैं कि एल्बो के नीचे पिल्लो रख लो, ये रख लो, वो रख लो, तो उससे ना बंदे को कंफर्ट ज़्यादा हो जाती है, जिसके वजह से मतलब कि वो खेल नहीं पाता है ढंग से और उसको सुस्ती भी चढ़ती रहती है। तो मैं तो कहूँगा भाई साहब पिलो विलो कुछ ना रखो, बस अपने एल्बो को हवा में रखो और अपने हैंड को लेफ्ट राइट टिल्ट करते रहो बस। दूसरी ड्रिल के लिए आपको इस जगह पे आना है और यहाँ पे स्टैंडर्ड पे सिलेक्ट करके आ, आपको मतलब 20 मीटर वाला सिलेक्ट करना है और टारगेट की हेल्थ फुल कर देना, मूवमेंट भी फुल कर देना और लेवल थ्री पे सिलेक्ट करके सेव कर लेना और ओके कर देना। सेव करने के बाद जब आप स्टार्ट करोगे तो आपको क्या करना है, बस बैठना है और जिगल विगल कुछ नहीं देना, बैठ के बस आपको एम करना है इसके ऊपर, टारगेट के ऊपर। वैसे बॉडी लगे कुछ भी लगे, लेकिन आपको उसका बस एम बनाना है जायरो से बस। कोई मतलब कि हाथ से वो नहीं करना है, स्वाइप नहीं करना, वो कुछ नहीं करना है, बस आपको एम बनाना है अपने मतलब कि फ़ोन को टिल्ट करते करते बस आपको एम बनाना है। बेशक शुरू शुरू में नहीं भी लगेगा, ये नहीं है कि ज़रूरी नहीं है कि लगेंगे हेड शॉट लगेंगे, हर चीज़ लगेंगे, नहीं। बॉडी शॉट भी लग रहे हैं तो फिर भी करते रहो, बॉडी शॉट भी लगने चाहिए वैसे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एम परफेक्ट होना चाहिए। इस बंदे ये तो टारगेट घूम रहा है, इसी पे लगनी चाहिए गोलियाँ। और बस अपने जायरोस्कोप को टिल्ट करते रहना और स्वाइप मत करना भाई साहब, अपने ये जो अंगूठे को लेकर स्वाइप मत करना, बस आपको जायरोस्कोप से ही आपने इसको एम बनाना है बस। अब आपको 40 मीटर पे सिलेक्ट करके फिर फिर से इसकी प्रैक्टिस करनी है। और इस ड्रिल का एक ही और फ़ायदा कि आपको मतलब कि कार्ट रेसिंग भी कर पाओगे और जितनी इसकी प्रैक्टिस करोगे उतना फ़ायदा है, उतना इस जो स्कोप के ऊपर जो हम एम करते हैं वो परफेक्ट बनेगा भाई। एडीएस की फाइट आप बहुत अच्छी तरह ले पाओगे और हो सके तो आप जैसे कि और भी मीटर दूर की सिलेक्ट करके और अपने स्कोप की प्रैक्टिस भी कर सकते हो, जिससे आपका स्प्रे भी अच्छा जाए, आपका कार स्प्रे जो करते हैं ट्रेस वो भी अच्छे तरह मतलब कि इम्प्रूव हो जाएगा आपका। ये प्रैक्टिस ज़रूर करना भाई साहब, कुछ भी हो जाए ये प्रैक्टिस ज़रूर करना आप। इस वाले ड्रिल से आपका मतलब कि जो इम्प्रूवमेंट होएगी, जायरोस्कोप में भी इम्प्रूवमेंट होएगी। और आ, आप जैसे कि लेफ़्ट राइट टिल्ट करते रहोगे ना तो आपको आदत पड़ेगी उस चीज़ की, भाई साहब हाँ भाई मेरे को ये इस सिचुएशन पे यही करना है, ये करना है, ये करना है। तो ये ड्रिल तो पक्का करना है भाई। और तीसरी ड्रिल के लिए आपको इस जगह पे आना है और मतलब कि पहले ही डिफ़िकल्टी सिलेक्ट करके आपको चले जाना है। आपको यहाँ पे बस ये करना है कि आपको स्कोप स्कोप ऑन करके नहीं फाइट लेनी है, बस आपको अपने एम की प्रैक्टिस करनी है, मतलब कि जो हिप फायर होते हैं उसकी प्रैक्टिस करनी है। बस आपको यहाँ पे जाके बस एनिमी के हेड पे रख लो, या फिर अगर आपकी स्टार्टिंग है तो कोई नहीं, आप बेस्ट भी मार सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस आपको यहाँ पे स्कोप ऑन करके नहीं मारना है, बस ऐसे ही मारना है सबको, जिग जैग जिग जैग देते हुए, अपने जीगल देते हुए या अपने लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, बस बंदे के एम एम बनाने की कोशिश करना बस वो जायरोस्कोप की मदद से। ये नहीं कि आप अपने अंगूठे से स्वाइप कर रहे हैं स्वाइप कर रहे नहीं, ये चीज़ मत करना, ये गलती मत करना। स्वाइप जब करना जब आपको मतलब कि वन एटी डिग्री से ज़्यादा घूमना हो, जब आप स्वाइप करना। और अगर आपको सेंसिटिविटी की चाहिए आपको वीडियो तो आप कमेंट करना, तो मैं आपको सेंसिटिविटी के भी ऊपर एक वीडियो बना दूंगा अलग से। वीडियो बस इतनी छोटी सी थी, और आपको अगर वीडियो एक परसेंट भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। और मैं अभी यूट्यूब में नया हूँ तो मेरे को थोड़ा ग्रो कराने के लिए आप सबकी सपोर्ट चाहिए होगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और हो सके तो शेयर भी कर देना। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।